हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जिन में एलर्जी, संक्त्रमन, मौसम में परिवर्तन और आसुओं का आना और जाना शामिल है। यहां अंतर्निहित बीमारियों और चिकितसा स्थितियों से भी संभव है। तो, आंखों से आने वाले पानी के लिए आयूर्वेदिक घरेलू उपचार क्या है? अच्छी खबर यहा है कि एक प्राकृतिक उपचार है जो आपको आंखों से आने वाले पानी को अलविदा कहने में मदद कर सकता है। यहां आयूर्वेदिक उपचार सामगरी से बनी एक घरेलू आंख की भूंध है जो आसानी से मिलती है और अधिकांश रसोई में पाए जाते हैं। आंखों की भूंध के लिए सामगरी, एक चम्मच आवला का रस, भारतिय गूजबेरी का रस, एक चम्मच इंद्रायन बीज, इंद्रियानी बीज, गुनगुना पानी, एक स्वच ड्रापर आंख की भूंध तयार करना, एक चम्मच इंद्राय के बीज ले और एक गारे औ पेस्टल का उप्योग करके उन्हें एक महीन पाउडर में पीस ले। आवला का रस मिलाएं और इंद्रायन सीड पाउडर के साथ अच्छी तरह मिला ले। प्रिस मिश्रण को कम से कम एक घंटे के लिए छोड़ दे ताकि बीज आवला का रस सो सके। एक बार एक घंटे हो जाने के बाद मिश्रण में कुछ बूंद गुनगुने पानी को डाल कर अच्छी तरह से मिलाएं। प्रिस मिश्रण की दो बूंदे प्रतेक आख में डालने के लिए एक स्वच ड्रापर का इस्तमाल करें। या आंसु नलिकाओं के कार्य में सुधार क करने में भी मदद करता है, जो आंखो में आंसु के सामान्य प्रवा में मदद करता है। आंखो की सुरक्षा और स्नेह के लिए आंसु महत्वपूर्ण होते हैं। निशकर्ष आंखो से आने वाले पानी से जलन हो सकती है। लेकिन इस प्राकृतिक आयूर्वेदिक उप्चार के कारण आपको असुविधा से तुरंत राहत मिल सकती है। अगर आप इस वीडियो को उप्योगी पाते हैं और अधिक प्राकृतिक उप्चार के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इस वीडियो को आगे बढ़ाना न भूले। स्वस्त और प्रस अन्य रहीं।